असलामलेकम स्टुरेंट्स आज हम करेंगे हमने एक्सराइज तो स्टार्ट किया है वो है हमारे पास चैप्टर नुबर 5 की 5.2 लास्ट टाम हमने इसका क्वेस्टन नुबर 1 डिसक्स किया था जिसमें हमने देखा था कि पॉलिनॉमिल्स को हम एड कैसे करते हैं आज हम इसका जो क्वेस्टन करेंगे वो है हमारे पास इसका क्वेस्टन नॉमबर 2 क्वेस्टन नूम्बर 2 है इसमें उन्हुने कहा है कि हमने सब्ट्रेक्ट करना है ठिक है क्या करना हैाँ है separate, separate का मतलब हमने minus करना है, तीनों polynomials मतलब यहाँ पर आपको two polynomials given है, एक को उन्होंने p का नेम दे दिया और एक को उन्होंने q का नेम दे दिये है, अगर आप question के statement देखे तो इन्होंने लिखा हुए, separate p from q when दो conditions आपके पास given है, तो separate करने के लिए सबसे पहले तो मैं आपको एक example बता देती हूँ कि हम अगर polynomals को सप्रेक्ट करते हैं तो हम कैसे करते हैं for example मैं यहां पर अपने से अगर कोई से भी एक लिखती हूँ 4x square plus 3x example यह है और दूसरी मैंने लिखती है 7x cube plus 6x square minus 3x and minus plus 2 ठीक है आप लोगों ने सबसे पहले पहला step जैसे add addition में आपको बता था कि हमने arrange करके लिखना होता है same power के नीचे same power होनी चाहिए same variable के उपर जैसे कि यहां पर variable x है x cube है तो यहां पर भी x की power cube है square के नीचे power square है simple x के नीचे simple x है अगर मैंने इन दोने polynomial को subtract करना है तो subtract करने के लिए आपने करना होता है कि जो भी नीचे बरी polynomial होती है इसके sign change कर देते हैं ठीक है जैसे इसका sign plus है तो minus हो जाएगा यह भी plus है यह भी minus है तो यह plus और यह plus है तो यह minus ठीक है फिर आपके यह जो उपर भी signs जो होते है ना यह हम question को plus minus करते वे use नहीं करते जो हमने change करके new sign किये होते हैं हम इनको use करते हैं अब देखें जैसे आपके पास इसके साथ तो plus है ना और हम मैंने यह वाला sign use नहीं करना क्योंकि इसको मैंने change कर दिया है तो आपके पास यह plus है और यह क्या है minus plus minus क्या होता है minus तो five मेंसे जब मैं seven को minus करूंगी तो क्या आजएगा two x q बट sign कौन सा हैगा sign तो हम बड़ी value के साथ लिखते हैं बड़ी value के साथ वाला जो होता हो लिखते हैं तो यहां पर five और seven है तो बड़ी value कौन सी है seven है तो seven के साथ अब आपके पास यह plus है और minus है plus मैंने कहा था कि हम अब consider नहीं करेंगे क्यूंकि हमने उसका sign change करेके minus कर दिया तो plus अब नहीं है कौन सा sign है seven के साथ minus इसका मतलब यहां भी क्या जाएका minus इसे तरह आपने next को देखना है यहां पर यह वाला sign नहीं चलेगा यह minus है और यह वाला minus यह चलेगा minus minus क्या आते है प्लस होता है तो अब मैंने क्या करना है four के इंदर six को plus करना है तो क्या जाएका four plus six ten साइन का ज्यादा मस्वला होता है आपने साइन का याद रखना है कि साइन हम वह लगाते हैं जो बड़ी वैलियू के साथ होता है तो यहाँ पर बड़ी वैलियू 6 है फोर तो नहीं न है फोर तो six से चोट है तो मैं क्या गरूँगे six के साद जो sign है ना plus वाला तो consider नहीं होगा कौन सा consider होगा minus इसले महीं यहाँ पर लगाँगी minus आप देखें यहाँ पर जो next है यह term यह भी plus है और नीचे वाला sign भी plus है क्योंकि sign minus पहले था और पहले वाला sign हमने use नहीं करना जो हमने change किया है वो sign देखना है तो plus plus क्या हो जाएगा plus तो three plus three six six इसे तरह आप next देख ले एक sign है plus और एक sign है minus plus minus minus इसका मतलब है two minus two zero तो zero को हम दीचे नहीं लिखते हैं तो इसका मतलब आपके पास सप्रेक्ट करने से answer यह बना था अब हम आते हैं इस exercise के question की तरफ तो जो exercise का question number two का one part है उन्होंने कहा हुए कि subtract हमने करना है P from Q मतलब कि हमने P को Q में से subtract करना है P का polynomial को Q के polynomial से subtract करना है तो हम क्या लिखेंगे सबसे पहले उपर polynomial कौन सा लिखेंगे यहां पे हम पहले polynomial Q का लिखेंगे फिर P का करेंगे क्योंकि Q में से P को minus करना है तो अब question लिखते हैं question में P आपके पास क्या given है P है आपके पास 3x की पावर 4 plus 5x cube plus 2x का square minus x ठीक है और Q है आपके पास 4x की पावर 4 plus 2x square plus x cube and minus x plus 1 यही है आपके पास ठीक है आपके पास यही question लिखेंगे अब मैंने आपके पास यही question में लिखा है कि P from Q मतलब Q पहले आएगी term और उसके बाद हम P की लिखेंगे तो Q की term कौन सी है first value मतलब second value Q की यह बन रही है तो मैं Q की सबसे पहले values लिखूंगी plus x cube आप arrange करके भी लिख सकते हैं मतलब कि जैसे 4 की बाद power 3 आती है तो मैं यहाँ पे पहले 3 लिख दूँ और बाद में मैं यहाँ पे square कर दूँ फिर इसके बाद power square की आती है तो यह square minus x plus 1 ठेक है आपने answer जो देना होता है वो answer आपने नीचे अरेंज करके देना होता है कि greatest power फिर उससे छोटी पावर फिर उससे छोटी और फिर उससे छोटी यह क्यों हो गया अब इसके नीचे पी लिखना है तो पी की first time है और minus x ठीक है यह values हो गई अब आपने क्या करना है सप्रेक्ट करना है सप्रेक्ट करने के लिए मैंने आपको जैसे example होता है हमने क्या करने होते है sign change plus से minus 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 plus opposite sign कर देने होते है दो ही signs है plus and minus तो जहां जहां पर minus होगा होगा वहाँ पर plus जहां जहां पर plus होगा वहाँ पर minus आप कर लेते हैं इसप्रेक्ट आप देखें इसके साथ sign है plus का और इसके साथ जो अब new sign बना है वो है minus तो plus minus minus 4 में से जहां में 3 को minus करूँगी तो आजएगा 1 वन आप ना भी लिखे वरियेबल के साथ तो कोई फरक नहीं पड़ता sign कौन सा लगाऊंगी 4 है यहां पर 3 से तो 4 के साथ sign का है plus का तो यहां पर आजएगा plus आप देखें next term plus है और new sign आया है minus plus minus minus तो 1 है यहां पर 1 और 5 को जब मैं minus करूँगी तो 5 minus 1 क्या होता है 4 यहां भी आजएगा 4 x cube और sign क्या आएगा minus minus क्यों आएगा 5 के साथ जो new sign मना है वो क्या है 5 minus इसलिए minus plus और new sign यहां पर क्या है minus plus minus minus sign नहीं भी लगाना plus minus का मत्लब हो गया minus करेंगे तो 2 मैंस चील में 2 minus करूंगी तो क्या आजएगा 0 तो 0 हम नीचे नहीं लिखेंगे अब देखें यहां पे अगर fourth term के बारी आजए तोgenerous और plus minus plus क्या होता है वो भी minus होता है और यहाँ पे भी 1 है और यहाँ पे भी 1 है 1 minus 1 आपके पास 0 आजएगा तो हम 0 को नीचे नहीं लिखेंगे इसके term 0 आई है और इसके term भी जरू आई है तो यह दोनों नहीं आएंगे अब यह बची है term इसके नीचे कोई भी value नहीं है तो आपने इसको as it is लिख देना नीचे तो आपके पास जो इसका answer बना है वो है x4 minus 4 x cube plus 1 next है आपके पास आप अगर इसके साथ variable लिखना चाहते हैं तो वो भी लिख सकते हैं जैसे इन्होंने question में दिया हुआ है क्योंकि यह हमने q लिखा था यह हमने p लिखा था और यह जो answer है वो हमार पास क्या हो गया q minus p क्योंकि p को हमने किसमे से minus किया है q में से ठीक है चले अब जो second part है वो इसका आप लोगोंने खुद करना है बस आपने क्या करना अरेंज करके उसके बाद उससे sign change कर देना जैसे मैंने ऐसे कि है sign change नीचे वाले polynomial के और उसके बाद आपने उससे add हो रहा है तो add कर दे minus हो रहा है तो minus कर दे अब मैं आपको जो इसका part कर वाऊंगी वो है इसका part no.3 part no.3 question no.2 क्या है हमारे पास speaking value है हमारे पास a cube plus 2a square b plus 3ab square plus b cube और q की value क्या है आपके पास a cube minus 3a square b plus 3ab square minus b cube आपके पास ये values है given अब हमने करना है q में से p को minus करना है मतलब q की value पहले लिखेंगे तो q क्या है मेरे पास अब हम इसको solve कर रहे है a cube minus 3a square b plus 3ab square minus b cube आप मैं किसकी value लिखूंगी p की value अगर आप देखें तो first में है a cube मतलब a की power 3 तो यहाँ पे a की power 3 यहाँ पे है मैं इसके नीचे लिख देती हूं second है 2a square b a का square then b तो यहाँ पे एक यह है a b और यह a b है लेकिन a का square किदर है इधर है तो मतलब यह वैली वैल्यू है 2 a square b 3rd value देखें 3 a b square यह वरी टम बन रही है इसके नीचे लिखूंगी 3 a b square और लास्ट है आपके पास plus b cube अब आपने क्या करना है इससे सिरफ माइनस करना है sign change करें सबसे पहले plus है यहाँ पे तो minus यह भी minus यह भी minus और यह भी minus सारे plus में थे इसलिए सारे आपके पास minus में हो गए है अब हमने इसको करना है q minus b कितना वनता है answer क्या था यह देखते है यह है आपके पास plus कोई sign नहीं है इसका बतलब यहाँ पे है plus plus और new sign minus plus minus minus तो यहाँ पे भी one है और यहाँ पे भी one है क्योंकि कोई number ना हो तो one होता है one minus one zero तो यहाँ पे आजेगा zero zero हम ना भी लिखे तो फरक नहीं पड़ता इसलिए हम सिरो नहीं लिखते है next time पे आजेए यहाँ पे minus है और new sign बना है वो भी minus का है तो minus minus आपके पास क्या होता है plus three plus two क्या हो जाएगा five a square b और sign कौन सा आएगा minus का क्योंकि बड़ी value के साथ क्या है minus का हम आपके लिखे बना है झाल हम जा आपके लिखे बस्टाइब लिखे दावाश़ पेसे पर दो क्योंकि अगर यहाँएवाशों झाल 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 झाल